Magarmach और bandar। एक नदी के किनारे एक जामुन के पेड़ पर एक बंदर रहता था। वो तो हर रोज जामुन खाता था, लेकिन जंगल में सैर करने के लिए जाता और वहां से मीठे मीठे फल खाने के लिए ले आता था। उस नदी के दूसरी ओर एक मगरमच्छ रहता था। वो नदी में कई बार मछलियां खाने आता था। कभी कभी तो उसे एक भी मछली खाने को नहीं मिलती थी और मगरमच्छ को भूखा रहना पड़ता। एक दिन वो मगरमच्छ ऐसे ही भूख से बेहाल होकर नदी के उस पार पहुंचा। उसने देखा बंदर एक पेड़ पर आराम से बैठकर कुछ खा रहा है।
अरे बंदर भैया, तुम क्या खा रहे हो? क्या बताऊं, आज तो मेरा भूख के मारे बहुत बुरा हाल है।
मैं जामुन खा रहा हूँ, बहुत ही मीठे हैं। तुम खाना चाहोगे?
ठीक है, मैं भी चख लेता हूँ थोड़े जामुन, दे दो मुझे भी।
आ, ये लो जामुन, साथ में बेर भी है। ये मैं जंगल से लेकर आया हूँ।
वाह, ये तो बड़े ही स्वादिष्ट हैं। शुक्रिया दोस्त, तुमने मुझे मीठे फल देकर मेरी भूख मिटाई।
अब मगरमच्छ को जब भी भूख लगती और उसे मनचाहा खाना नहीं मिलता तो वो नदी के उस पार बंदर के पास चला जाता था। बंदर उस मगरमच्छ को खाने के लिए जामुन और तरह तरह के फल देता रहता था। कभी कभी बंदर मगरमच्छ की पीठ पर बैठकर नदी की सैर करने जाता था। वो दोनों अब अच्छे दोस्त बन गए थे। एक दिन उस मगरमच्छ ने कुछ जामुन अपनी पत्नी के लिए मांग लिए।
बेशक, ये लो जामुन और कुछ मीठे फल भी, ये अपनी पत्नी को खिलाना।
बंदर भैया शुक्रिया।
मगरमच्छ ने वो मीठे फल जाकर अपनी पत्नी को खिलाए। स्वादिष्ट जामुन और बाकी के फल खाकर मगरमच्छ की पत्नी ने ये सोचा कि हर रोज इतने मीठे फल खाने वाले बंदर का दिल भी बहुत मीठा होगा।
सुनो, मुझे तुम उस बंदर का दिल ला कर दो। अगर ये फल इतने मीठे हैं तो सोचो उन फलों को रोज खाने वाले बंदर का दिल कितना मीठा होगा।
अरे नहीं नहीं, वो मेरा दोस्त है, उसने मेरी बहुत मदद की है।
वो सब मैं कुछ नहीं जानती, बस मुझे उस बंदर का दिल ला कर दो, वरना कभी मुझे अपनी शक्ल मत दिखाना।
पत्नी की जिद से मजबूर होकर मगरमच्छ ने एक चाल चली और वो नदी के उस पार पहुंचा।
सुनो बंदर भैया, तुम्हारी भाभी तुमसे मिलना चाहती है। मेरी पत्नी ने तुम्हें आज घर पर खाने के लिए बुलाया है। चलो आओ, मेरी पीठ पर सवार हो जाओ ताकि मैं तुम्हें आराम से अपने घर ले जाऊं।
बंदर भी अपनी दोस्त पर भरोसा करके पेड़ से नदी के किनारे उतरा और उसकी पीठ पर सवार हो गया।
तो आज क्या है दावत में?
तुम्हारी पसंद का सब कुछ है। केला है, मूंगफली है, बहुत कुछ है।
हाँ, वाह।
दावत तो बस तुमसे मिलने का एक बहाना है।
जब वो दोनों नदी के बीचों बीच पहुंचे तो मगरमच्छ ने सोचा, अब बंदर को सच बात बताने में कोई मुश्किल नहीं है, और उसने सच कह दिया।
सुनो मेरे दोस्त, दावत तो सच में एक बहाना है। असल में मेरी पत्नी तुम्हारा दिल खाना चाहती है। उसका मानना है कि रोज मीठे मीठे फल खाकर तुम्हारा दिल भी कितना मीठा हो गया होगा। उसकी इसी जिद से मजबूर होकर मैंने तुमसे झूठ कहा और तुम्हें घर आने का न्योता दिया।
बंदर को इस बात से बड़ा धक्का लगा और उसे बहुत दुख भी हुआ, लेकिन उसने अपना धीरज नहीं खोया और बड़ी समझदारी से उसने कहा।
ओह, हाँ। ओह, पर तुमने ये बात मुझे पहले क्यों नहीं बताई? क्योंकि मैंने तो अपना दिल जामुन के पेड़ पर संभाल कर रखा है। अब जल्दी से मुझे वापस नदी के किनारे ले चलो, ताकि मैं अपना दिल लेकर तुम्हारे साथ चल सकूं और अपनी भाभी को मैं अपना दिल देकर उन्हें खुश कर सकूं।
मगरमच्छ बंदर को नदी के किनारे ले आया। बंदर ने जोर से जामुन के पेड़ पर छलांग लगाई और गुस्से से बोला,
ए, सुन मूर्ख मगरमच्छ, तुम बहुत ही स्वार्थी हो, इसलिए तुम मेरे दोस्त तो हो ही नहीं सकते। और सुनो, तुम मूर्ख भी हो। क्या कोई अपना दिल निकाल कर कहीं रख सकता है क्या? दिल के बिना भी क्या कोई जीवित रह सकता है? जाओ, आज से तुम्हारी और मेरी दोस्ती खत्म हो गई। ऐसे धोखा देने वाले मित्र से तो दूर रहने में ही भलाई है।
लेकिन मैंने ये सब अपनी पत्नी की जिद के आगे मजबूर होकर किया।
गलत काम में साथ देना भी बहुत बड़ी गलती है। अब मैं दोबारा तुम पे कभी भी विश्वास नहीं कर सकता।
संकट के क्षणों में धैर्य रखना चाहिए ताकि हम मुश्किल समय का होशियारी से सामना कर सकें। स्वार्थी और धोखेबाज दोस्तों से हमेशा दूर रहना चाहिए।